बारिश का मौसम हो और कुछ क्रिस्पी गरम-गरम खाने का मन करे तो फिर आप इस रेसिपी को बना सकते हैं। इसका टेस्ट एकदम बड़ा भजिया की तरह लगता है और बनाना भी काफ़ी इजी है। घर के ही कुछ सामान से आप आसानी से बना सकते हैं। तो फिर देर किस बात की, चलिए बनाते हैं। इस रेसिपी को बनाने के लिए हम लेंगे आधा कप चावल का आटा, साथ में ही लेंगे आधा कप गेहूं का आटा। दोनों का क्वांटिटी इक्वल रहेगा। अब लेना है सूजी। तो सूजी का कितना क्वांटिटी होना चाहिए, जितना आप चावल का आटा लेंगे ना उसका आधा सूजी लेना है और सूजी इतना ही बेसन भी लेंगे। अब इसमें डालेंगे आधा टमाटर कटा हुआ। टमाटर की क्वांटिटी आप अपने अनुसार कम या ज़्यादा कर सकते हैं। साथ में ही एक कटा हुआ प्याज डालेंगे, थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया पत्ती। अब इसमें डालेंगे लाल साग, जिसे लाल भाजी कहते हैं। यदि लाल भाजी नहीं है तो आप इसकी जगह पालक भी डाल सकते हैं। अब इसे कट करके डाल देंगे। देखिए हमने इसे एकदम बारीक में चॉप किया है। थोड़ा सा कटा हुआ अदरक डालेंगे। अब इसमें डालना है दो चम्मच खट्टा दही। दही डालने से इसका टेस्ट भी अच्छा आता है और एकदम क्रिस्पी बनता है। साथ में ही एक कटी हुई हरी मिर्ची डालेंगे। मैं यहाँ पे लाल मिर्ची काट के डाल रही हूँ। साथ में ही आधा चम्मच कच्चा जीरा, नमक अपने स्वाद के अनुसार, और इसमें कोई भी चीज़ डालने की ज़रूरत नहीं है। इसमें बहुत मसाले नहीं डलते हैं और चुटकी भर हल्दी डालेंगे। बहुत ज़्यादा हल्दी नहीं डालेंगे, नहीं तो बहुत पीला हो जाएगा। बस इन सभी चीज़ों को अच्छी तरह से पहले एक बार चम्मच से मिक्स कर लेंगे। ये लाल भाजी डालने से बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है, इसलिए यदि मतलब हो आपके पास तो ज़रूर से लाल भाजी डालें, नहीं है तो फिर आप इसकी जगह पालक भी डाल सकते हैं। अब इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी डाल के गाढ़ा घोल रेडी करना है। एक बार में बहुत ज़्यादा पानी नहीं डालें, यदि बहुत ज़्यादा पानी डालेंगे तो हो सकता है गीला भी हो जाएगा, लेकिन इसमें आटा रहने के कारण ये पानी बहुत ज़्यादा सूखता है। अभी देखिए गाढ़ा लग रहा है, फिर से इसमें थोड़ा सा पानी डालेंगे। बस थोड़ा सा पानी डाल के अच्छी तरह से घोल रेडी कर लेंगे। अब ये एकदम गाढ़ा घोल रेडी हो गया। आप इसका चीला भी बना के खा सकते हैं, छोटे-छोटे साइज़ का तवा में बना के, लेकिन आज मैं इसे डीप फ्राई करके बनाऊंगी। तो उसके लिए एक पैन में तेल गरम करेंगे। जब तेल गरम हो जाएगा तो बस छोटे-छोटे साइज़ का हमें बनाना है। इस तरह से घोल को थोड़ा-थोड़ा तेल में डालेंगे और गैस का फ्लेम स्टार्टिंग में हाई नहीं रखेंगे, मीडियम रखेंगे। अब एक बार में मैं तीन पीस डाल दी हूँ। अब इसके ऊपर इस तरह से तेल डालेंगे। तेल डालने से क्या होता है, ऊपर का लेयर अच्छी तरह से सूख जाएगा और सूखने के साथ हल्का फूला फूला भी बनता है। बस अब सीखने के लिए छोड़ देंगे। अब ये एक एक साइड सीख चुका है, अब इसे पलट लेते हैं। पलट के दोनों साइड अच्छी तरह से गोल्डन होने तक फ्राई कर लेंगे। चावल आटा रहने के कारण ये एकदम क्रिस्पी बनता है और साथ में तेल बिल्कुल भी नहीं सोखता है। अब बस इस तरह से पलट लेना है।
अब ये नाश्ता बन के रेडी हो गया है, दोनों साइड अच्छी तरह से गोल्डन कलर का हो गया है। अब इसे निकाल लेते हैं और बाकी का भी हम सेम इसी तरह से फ्राई करके रख लेंगे। अब ये चटपटा सा क्रिस्पी सा नाश्ता बन के रेडी हो गया है। आप इसे शाम की छोटी मोटी भूख में आसानी से बना सकते हैं, बनाना इजी है और साथ में ही टेस्टी भी है। मैं आपको एक पीस तोड़ के दिखाती हूँ कि ऊपर से क्रिस्पी और अंदर से एकदम सॉफ्ट है। फ्रेंड्स, अगर आज की ये रेसिपी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें।